स्कॉट के फादर का अजीब हालाद में मर्डर हो जाता है उसके तुरन बाद उसकी मदर ने शादी कर ली थी उसे लगता है शायद उसके फादर का मर्डर हुआ होगा इसके पैरलल में उसका अपनी स्टेफ सिस्टर के साथ भी अफेच जल रहा था और ये मिस्ट्री पूशिश करते हैं हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको फैसिनेशन ये 2004 की एक थ्रिलर मिस्ट्री हॉलिवड मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसके ट्विस्ट एंटरंस आपको हमेशा आपकी सीट की एच पर रखेंगे तो अन्त इस वीडियो को ज़रूर देखेग सुमिंग करते-کरते उन्हें हट एट एगा जाता है और वैसी उनकी डेथ होकी फ्यूनरल पर स्कॉट कहता है मैं मेरे फादर से बहुत पयार करता था उनके साथ मुझे टाइम्स पेंट करना था मैं इजदा ना चाहता था कि मैं उनसे पयार करता हूँ उसे बहुत बुरा लगता है कि अब यह सब वो कुछ भी नहीं कर पाएगा इसके बाद नेक सिन में लॉयर प्रॉपर्टीज विगरा बाट देते हैं स्कॉट अपने फादर को याद करकर उनकी सारी चीज़े देख रहा था वह जब छोटा था तो वह और उसके फादर एक घर बना रहे थे वह स्कॉट को बता थी कि ऑलिवर एक फ्रेंड है पर उससे जादा था रात में स्कॉट ने ऑलिवर उसकी मदर को इंटिमेट होता देखा मदर का नाम में मौरिन इस बात से वो डिस्टब हो गया था अगली सुबा जब वो अपने बोर्ट पर काम कर रहा था तो एक बहुत भी ब्यूटिफुल लड़की को देखता है इसका नाम था केली इन दोनों की नजरों से नजरे मिली और तभी एक दूसरे को लाइक करने लग कहे थे स्कॉट जाकर उसे अप्रोच करता है बहार डिनर के लिए पुछता है पर केली ने कहा कि मैं जरा बीजी हूँ उसके साथ न देखने वाले इस बात से स्कॉट डिस्टब हो गया और यहां से गुस्से में चला जाता है उसकी मदर उसके पीछे पीछे गई तो स्कॉट ने कहा कि तुमें इसे कर कैसे सकती हो मौरी ने कहा कि तुम्हें शायद लगता होगा कि तुम्हारे फादर बहुत ही perfect थे पर वो मेरे फादर 1964 के ओलंपिक चैंपियन थे स्विमिंग में और स्विमिंग करते हुए उनकी डेथ हो गई एक कैसे बहुत ही भले केली भी उसे समझ लेती है और अपनी मदर की डेथ की बारे में बताती है कहती है कि उसे डाइपटीस था एक दिन इंजेक्शन की ओवरडोस की वज़े से उसकी डेथ होकी उस वक्त मेरे फादर घर में ही थे पर इस सिर्फ एक एक एक्सिडन्ट था पर अजीब बात ये थी कि मदर को गुजर जाने को एक ही मंद हुआ था और अपनी नई गर्फरेंड को अपनी घर में लेकर आए ये बात स्कॉर्ट को भी अजीब लगती है वो अपनी मदर पर और भी ज़दा शक करने लग जया था जब सुबह उसकी मदर बाहर गे तो सारी रूम को चेक कर रहा था के लिए देखकर उसके पास आए कहा कि ये सब करना बन कर दो तुम्हें अपनी मदर पर शक नहीं करना चाहिए मैंने भी मेरे फादर को बहुत ब्लेम किया था पर जो भी हुआ वो सिर्फ एक एक्सिटन्ट था नेकसिन में हम देखते हैं कि स्कॉर्ट जिस घर पर काम कर रहा था वो देखने के लिए उसकी मदर और ऑलिवर आए ऑलिवर कहता है यहाँ पर जगा तो बहुत ही अच्छी है यहाँ पर डेवलप्मेंट होनी चाहिए स्कॉर्ट कहता है कि मेरे फादर को यहाँ पर कुछ भी चीज़े कमर्शल नहीं करनी थी और वेसी यह सब चीज़े रहे की नेकसिन में स्कॉर्ट और केली जब अकेले थे तो एक घर वो क्यो बील्ड कर रहा है इसके बारे में उसे पताता है अपने वादर को बहुत मिस्स करता है इसके बाद Nixon में हम directly Oliver और Morin इन दोनों की शादी देखते हैं इससे स्कॉर्ट बाहर निकल आया उसके पीचे-पीचे केली भी आती है वो उसे किस करने लगी कहती है इससे तुम्हें अच्छा लगेगा यह ही पर intimate हो जाते है रात में दोने एक पार्टी में आए जहाँ पर केली से एक आदमें बत्त मीजी करता है तो उसे वो बाइट कर लेती है केली के साथ अगर कोई गलत करे तो उसे जाने निदे सकती है अब थोड़ी दिन बीद के और हमेशा एक दुसरे के साथ टाइम स्पेंड करते थे एक रात अचानक से केली की चेस्ट में पें हुआ स्कॉट उसे होस्पिटल में लेकर जाता है डॉक्टर से इने पता चला कि कुछ पिल्स लेने की वज़े से हुआ है केली को अल्रेडी ब्लड प्रेशर था उसमें उसने गोली ली जो मौरिन ने उसी दी थी ये बात सुनका स्कॉट को एक बात क्लिक हुए कि अगर उसके फादर ने भी यही गोली ली होगी तो शायद इस वज़े से उन्हें हार्ट अटैक आ सकता है उसने अपने फादर की जीजों में सेम गोली देखी हुई थी इसमें इन्वेस्टेशन करने के बाद उसे पता चला कि एक हरबल गोली है यह आसानी से उसकी मदर को मिल सकती है अब उसे एविडेंस की जरुए थी कि एक्चॉल में उसके फादर ने गोली ली थी तो अपने लॉयर फ्रेंड को कॉल करता है उसने कहा कि मेरे फादर की ग्रेव को हम डिक करेंगे और उससे तुम टॉक्सिक अलोजी रिपोर्ट निकालना पहले तो लॉयर फ्रेंड इसके लिए मना करा था पर रात में जाकर यह बोड़ी को निकाल लाते है स्कॉर्ट की मदर के बाहर जाने के बाद उसका पुरा रूम वो देख रहा था इसमें उसे कुछ फोटोस मिली फोटोस देखती है तो बैगराउंड में उसके फादर को होटेल था स्कॉर्ट फिगर आउट करता है कि जब उसके फादर जिन्दा थे तब ही से उसके मदर का उलिवर के साथ अफेर है इस बात से वो बहुत जादा गुस्सा आओ गया उसे लग रहा था खिशायद उलिवर और उसकी मदर ने मिलकर उसके फादर को मार डाला इस बात से केली को भी बहुत बुरा लगता है रात में जब ये दोनों हेंग आउट कर रहे थे तो स्कॉट कहता है मेरे फादर हमेशा से इतने अच्छे नहीं थे मैं जब छोटा था तो उनका लाइफस्टाइल बहुत अलग था वो बहुत जादा ड्रिंग किया करते थे एक रात ड्रिंक करकर वो अपनी सेक्रेटरी के साथ घर आ रहे थे तब उनका एक्सिटन्ट हो गया गाड़ी पानी में चली गी वो तो बच गए थे पर सेक्रेटरी की डेथ हो गई इसके बाद से उसके फादर सुदर गए थे इसी फ्लैश बैक से हमें पता चलता है कि जो सेक्रेटरी की टेथ हुई थे यह मदर थे केली ने अपनी मदर के बारे में उसे जो भी पता है यह सब कुछ जूट था स्कॉट इन दिनों में केली से बहुत ज़ादा प्यार करने लग्या था उसके लिए एक ब्यूटिफल सी पोएम भी लिखता है यह पढ़कर केली के आखों में आसु आ गए थे एक दिन सब मिलकर जब लंच करे थे तो स्कॉट बहुत ही ज़ादा ड्रिंक करता है उसे अभी भी पता चला था कि एक्च्वल में उसके फादर ने ओगोली ली थी इसी वज़े से उन्हें हार्ट अटक आया था वो गुस्से में यहाँ से चला जाता है केली को भी इसके बारे में उसने बता दिया नेक सीन में मौरीन केली की पास है वो गहती है यह शादी मेरे लिए एक हैपिनेस है क्या स्कॉर्ट इस चीज समझ नहीं पाता केली ने का क्यों समझने की बहुत कोशिश कर रहा है सब कुछ ठीक हो जाएगा फिर नेक सीन में मौरीन जब ओलिवर के साथ थी तो उसे कहती है हमें उसे सब कुछ सच-चच बता देना चाहिए था क्या मरा फेर बहुत दिनों से है इसका मतलब स्कॉर्ट का शक्स सही था केली जब स्कॉर्ट के बास आई हुई थी तो उससे कहती कि मैं तुम से बहुत प्यार कर दियू पर मुझे एक बात कनफेस करनी है मेरी मदर की डेट डायविटेस की वज़े से नहीं हुई थी एक्चॉल में तुम जब छोटे थे तुमारे फादर का जो एक्सिडन्ट हुआ था उस एक्सिडन्ट में सेक्रेटरी मेरी मदर थी इस बात से स्कॉट डिस्टब होगा है सारी से से वो फिगर आउट करने लगता है वो गहता है तुमारे फादर को मेरी मदर के बारे में हमेशा से पता था उसी ने मिलकर सब कुछ ए प्लैन बनाया होगा क्या तुम भी इसमें इंड़ थी वो गुस्से में आसे जा रहा था पर केले उसे जाना नहीं देती वो कहती कि प्लीज मुझे पर ट्रस्ट करो मैंने ये कुछ भी नहीं किया था ये दोनों फिर इंटिमेट हो गए अगली सुबा ओलिवर का फोन कॉल स्कॉट सुनता है ओलिवर एक्च्वल में इस आइलन्ड पर कुछ बील करने वाला था पर स्कॉट ने इससे उसे मना कर दिया वो गुस्से में अपनी मदर के बास है कहता है मैं प्रॉपर्टी तुम्हें सेल नहीं करने दूँगा मुझे पता है कि तुम्हारा और ओलिवर का पहले से अफेर था क्या तुम दोनों ने मिलकर फादर को मार डाला मेरे पास रिपोर्ट है यह तुम्हें भी मिल जाएंगे गुस्से में यहां से चला जाता है इससे के पैरलल में केली ओलिवर से मिलने के लिए आई हुई थी वो खहती है हम जो भी सब चीज़े कर रहे हैं यह हमें स्टॉप करनी पड़ेगी ओलिवर कहता है कि सब कुछ तुम्हारा प्लान था अब तुम्हें जो सही लगे वही हम करेंगे उसके साथ लास्ट टाइम डांस करना चाता था और डांस करते वक किस कर लेता है हमें आगे पता चलेगा एक्चुल में ओलिवर एक केली का फादर नहीं था जब वो 14 अर्स की थी तब उसने उसे अडॉप्ट किया था और तभी इसे इन दोने में संबन थे केली ने जब अपनी मदर की डेट के बारे में ओलिवर को बताया था तब इस उसने प्लान करना स्टार्ट कर दिया था बदला लेने के लिए यहाँ तक वो पहुँच आये थे नेक्से में ओलिवर मॉरिन को स्कॉट जो घर बिल्ड कर रहा था वहाँ पर लेकर आता है मॉरिन भी अब ओलिवर पर शक करने लगे थी ओलिवर कहता है यह सब कुछ पर नहीं है यह सब कुछ उसकी इमेजिनेशन है उसने यहाँ का गैस ओन कर दिया और मॉरिन को एक सिक्रेट देता है कहता है कि तुम रिलेक्स करो और वो फिर बात्रूम में चला गया वो बात्रूम की खिड़की से निकल जाता और मॉरिन की डेत हो जाती है पर एक खिड़की खुलती ही नहीं एक बहुत बड़ा ब्लास्ट होगा स्कॉर्ट और केली इन दोनों को हस्पिटल में बुलाय जाता है केली बहुत फास्ट ड्राइव करकर हस्पिडल में आ रही थी तुसे ट्राफिक का तिकेट मिल जाता है हस्पिडल में आने के बाद और बहुत जाता जखमी था वो उससे कहती कि तुम्हें इस सब करना नहीं चाहिए था मैंने तुम्हें पहले ही रुकने के लिए खाया था गुसे में उसने ओलिवर का अक्सिजन मास निकाल लिया तभी यहाँ पर स्कॉट भी पहुचा हुआ था उससे पता चलता है कि उसकी मदर की डेट हो चुकी है वो जब ऑलिवर के पास है तो उसका मास देखता है ऑलिवर का मास के हाथ में था सब को लगता है कि स्कॉट नहीं ऑलिवर को मार डाला स्कॉट डर गया और वहाँ से भागनी की कोशिश करता है पर पुलिस उसे पकड लेते है सारी चीज़ों के लिए पुलीस उसे ही ब्लेम करे थे क्योंकि जो explode हुआ उसका ही घर था मदर के गुजर जाने के बाद सारी property उसे ही मिलने वाली थी स्कॉट के lawyer के आ जाने के बाद सब कुछ सच सच जो पुलीस को बताने की कोशिश करता है पर हो मान नहीं रहे थे तो तभी वहाँ पर के लिए आकी केली पुलीस को बता दिये कि होस्पिटल में मैं भी थी स्कॉट जब वहाँ पर पहुचा तो ओल्य और की पहले ही डेथ हो चुकी थी केली पुलीस को बता दिये कि सारा plan ओल्य वर का था वो पूरी property अपने लिए जाता था पुलिस फिर lawyer से बात करते और Scott को छोड़ दिया जाता है Scott और Kelly जब घर पर आ रहे थे तो Scott उसे कहता है तुमने आज तक मुझे जो भी पता है मैं किसी भी चीज़ पर believe नहीं कर सकता क्योंकि सब कुछ जूट हो सकती है केली कहती कि मैं तुमसे बहुत ज़ादा प्यार करती हूँ मैंने तुम्हें अब सब कुछ सच सच बता दिया है तुम्हें मुझे पर trust करना पड़ेगा अगर trust नहीं तो प्यार भी नहीं होता Scott मानने के लिए ready नहीं था तो चलती गाड़ी से केली कुदने लग गए Scott उसे बचा लेता है पर बचाने में गाड़ी का इनका accident हो गया इसमें Scott को ज़रा injury आए केली उसे गाड़ी से बाहर निकाल दिया कहती है प्लीज मुझे माफ कर दो मैं दुमसे बहुत प्यार करती हूँ स्कॉट भी अब उसे माफ कर देता है इसे के साथ ये मुवी एंट हो जाती है केली पहले तो रिमेज लेना चाहती थी पर जब उसे स्कॉट से प्यार हुआ तब अपना माइन वो चेंज कर लेती है पर तब तक ऑलिवर बहुत आगे चला गया था ओलिवर को उसके की की सज़ा भूगत नहीं पड़ी और इसे के साथ आज का वीडियो हम खतम करते है अगर आप को वीडियो अचला लगता है तो प्लीज इस लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा मैं बहुत सारे मुवीज लेकर आता रहता है तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन नहीं मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमूग के साथ तो तक लिए थाइंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया